नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम common size statement and profit and loss बनाएँगे, यानी समरूप लाभ हानि विवरण बनाएँगे। देखिए, समरूप लाभ हानि विवरण जब हम बनाते हैं तो हमने पीछे की कक्षा में बात की थी कि जो वित्तीय सूचनाएँ समंक हमारे पास लाभ हानि विवरण के दिए गए हैं, उनका प्रतिशत हम रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से निकालते हैं। किससे निकालते हैं? रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, यानी एक तरीके से क्या है, बिक्री है, एक तरीके से क्या है ये सेल्स है। सेल्स को क्या कहेंगे? रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कहेंगे। और इससे ही प्रत्येक मद जो लाभ हानि विवरण की है उनका प्रतिशत ज्ञात करके हम तुलना करेंगे। अगर किसी संस्था की दो अवधियों की राशियाँ दी गई है तो उनमें हम तुलना करेंगे, उनका विश्लेषण करेंगे। और यदि किसी दो अलग-अलग संस्थाओं की एक अवधि के वित्तीय समंक दिए गए हैं तो उनको प्रतिशत में व्यक्त करके हम उनका विश्लेषण करेंगे। उनमें हम ये पता लगाएंगे कि कौन सी जो लाभ हानि विवरण की मद है वो प्रतिशत ज़्यादा है, कौन से का प्रतिशत कम है, का विश्लेषण करेंगे। तो आपको ध्यान रखने की बात है कि जो लाभ हानि विवरण हम बनाएंगे कॉमन साइज में, समरूप में, तो जो प्रत्येक प्रतिशत है वो किस आधार पर निकलेगा? रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन के आधार पर निकलेगा। और रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन को क्या मानेंगे? हंड्रेड मानेंगे। जैसे कॉमन साइज बैलेंस शीट में जो कुल संपत्तियां और कुल दायित्व उनको क्या मानते हैं? हंड्रेड मानते हैं। उसी प्रकार जब हम common size statement of profit and loss बनाते हैं तो उसमें रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन को क्या मानेंगे? हंड्रेड मानेंगे। और इसके आधार पर सभी जो मदें हैं लाभ हानि विवरण की उनको प्रतिशत के रूप में व्यक्त करेंगे। चलिए सवाल को देखते हैं। देखिए, दो अवधि की हमारे पास सूचनाएं दी गई, दो हज़ार पंद्रह सोलह और दो हज़ार सोलह सत्रह। सबसे पहले प्रचालन से आगम यानी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन पंद्रह सोलह के छः लाख और सोलह सत्रह के आठ लाख। अप्रत्यक्ष व्यय इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस सकल लाभ का पच्चीस प्रतिशत यानी ग्रॉस प्रॉफिट का पच्चीस प्रतिशत, सकल लाभ का पच्चीस प्रतिशत। अगला है प्रचालन से आगम की लागत यानी cost of revenue from operation या कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बोलते हैं इसको। ये कितनी है? पंद्रह सोलह में चार लाख अट्ठाईस हज़ार और सोलह सत्रह में सात लाख अट्ठाईस हज़ार। अन्य आय अदर इनकम दस हज़ार और बारह हज़ार, आयकर तीस प्रतिशत। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। सवाल को हम हल करेंगे तो सवाल को हल करने के लिए सबसे पहले हमें एक तो ये कर रखा है कि अप्रत्यक्ष है वो सकल लाभ का पच्चीस प्रतिशत है और सकल लाभ प्रश्न में नहीं दिया गया है। तो सकल लाभ कैसे निकलता है कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में से cost of revenue from operation जब हम घटा देते हैं तो क्या बोलता है? ग्रॉस प्रॉफिट बचता है। और ग्रॉस प्रॉफिट का पच्चीस प्रतिशत क्या है? इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज है। तो सबसे पहले हम इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज को हल निकाल के देखते हैं। तो इसके लिए हमने वर्किंग नोट पहले ही बना लिया है सवाल में।
अदर एक्सपेंसेस में अंतर्गत क्या आएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, और इसको निकालने का सूत्र है रेवेन्यू फ्रॉम ग्रॉस प्रॉफिट बराबर revenue from operation minus cost of revenue from operation, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं sales minus cost of goods sold, लेकिन अपने सवाल के हिसाब से करते हैं तो revenue from operation minus cost of revenue from operation. अब जो हमारे पास अवधियाँ दी गई है उन अवधियों के हिसाब से करते हैं तो 2015-16 में जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन यानी बिक्री है वो 6 लाख है और cost of revenue from operation चार लाख अट्ठाईस हज़ार है, तो ग्रॉस प्रॉफिट बचता है एक लाख बहत्तर हज़ार। दो हज़ार सोलह सत्रह का देखते हैं तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आठ लाख है सवाल में दी गई और cost of revenue from operation सात लाख अट्ठाईस हज़ार है, तो रेवेन्यू ग्रॉस प्रॉफिट बचता है बहत्तर हज़ार। अब इन दोनों का पच्चीस प्रतिशत कितना, पच्चीस प्रतिशत इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, तो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस देखें हम निकालते हैं तो indirect expenses twenty five percent of gross profit, तो दो हज़ार पंद्रह सोलह में एक लाख बहत्तर हज़ार का पच्चीस परसेंट तैंतालीस हज़ार और दो हज़ार सोलह सत्रह में बहत्तर हज़ार का पच्चीस प्रतिशत अट्ठारह हज़ार पे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हमने निकाल लिए। अब हमें क्या बनाना है, अब हमें common size statement of profit and loss बनाना है। ठीक है, तो इसका देखिए प्रारूप बनाते हैं। सबसे पहले common size state statement of profit and loss for the year ended इकतीस मार्च दो हज़ार सोलह एंड सत्रह। पर्टिकुलर का अमाउंट आ गया, एब्सोल्यूट अमाउंट दो हज़ार पंद्रह सोलह और दो हज़ार सोलह सत्रह। देखिए जब बैलेंस शीट बनाते हैं तो इस कॉलम में हम क्या लिखते हैं, percentage of balance sheet total. क्यों? क्योंकि वहाँ पर कुल संपत्ति और कुल दायित्वों से प्रत्येक मद का प्रतिशत निकाला जाता है। लेकिन जब हम statement of profit and loss बनाते हैं कॉमन साइज, तो मैंने अभी आपको ऊपर बताया था कि जो प्रत्येक मद का प्रतिशत है वो किससे निकाला जाता है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से, और इसको हम क्या मानते हैं, हंड्रेड मानते हैं। ठीक है, तो इसी के आधार पर हम सभी मदों का प्रतिशत निकालेंगे। तो क्या लिखा है, percentage of revenue from operation 2015 और 2016। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब जो ऊपर मदें दी गई हैं उन मदों में सबसे पहले हम लेते हैं number first revenue from operation 2015-16 के 6 लाख और 16-17 के 8 लाख। अदर इनकम पर्सन में दी गई है दस हज़ार और बारह हज़ार, टोटल लगा देंगे दोनों की, तो टोटल रेवेन्यू होगी छः छः लाख दस हज़ार और आठ लाख बारह हज़ार। मैंने आपको बताया कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन क्या होगी, हंड्रेड होगी, और इसी से सभी मदों का प्रतिशत निकलेगा, इसी से सभी मदों का प्रतिशत निकलेगा। जैसे अदर इनकम की बात करते हैं कि पंद्रह सोलह में अदर इनकम कितनी है, दस हज़ार बट्टा टोटल रेवेन्यू कितनी है, छः लाख गुणा हंड्रेड, तीन जीरो से तीन जीरो कट गए, दो जीरो से दो जीरो कट गए, तो दस में छः का भाग लगाएंगे तो कितना आएगा, एक पॉइंट छः सात। इसी तरीके से सोलह सत्रह में भी देख सकते हैं, सोलह सत्रह में कितना है, बारह हज़ार, भाग किसका लगना है, तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का आठ लाख गुणा हंड्रेड। तो तीन जीरो से तीन जीरो ये कट गया, दो जीरो से दो जीरो ये कट गया, दो चौके आठ, चार तीन बारह, तीन में दो का भाग लगाएंगे तो एक पॉइंट पाँच, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हमने प्रतिशत के रूप में व्यक्त कर लिया। ये हो गया टोटल रेवेन्यू। टोटल रेवेन्यू के बाद में देखिए एक्सपेंसेस की बात करते हैं तो सबसे पहले A cost of revenue from operation चार लाख अट्ठाईस हज़ार और सात लाख अट्ठाईस हज़ार, ठीक है। फिर अदर एक्सपेंसेस में हमने इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस को निकाला था तैंतालीस हज़ार और अठारह हज़ार, इन दोनों को जोड़ने पर टोटल एक्सपेंसेस चार लाख इकहत्तर हज़ार और सात लाख छियालीस हज़ार, ठीक है। फिर हमने इस टोटल रेवेन्यू में से इस टोटल एक्सपेंसेस को घटाया तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स यानी टोटल रेवेन्यू छः लाख दस हज़ार में से हमने चार लाख इकहत्तर हज़ार को घटाया तो हमारा प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना आया, एक लाख उनचालीस हज़ार। आठ लाख बारह हज़ार में से सात लाख छियालीस हज़ार को घटाया तो हमारा प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना आया, छियासठ हज़ार। अब प्रश्न में कह रखा है कि टैक्स है वो थर्टी परसेंट है, कितना, थर्टी परसेंट। तो लेस इनकम टैक्स एक लाख उनचालीस हज़ार का थर्टी परसेंट इकचालीस हज़ार सात सौ और छियासठ हज़ार का थर्टी परसेंट उन्नीस हज़ार आठ सौ। घटाने पर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पंद्रह सोलह का तो सत्तानवे हज़ार तीन सौ और सोलह सत्रह का छियालीस हज़ार दो सौ रुपये। ये तो हो गया हमारा ये। अब इसको जब प्रतिशत के रूप में व्यक्त करेंगे तो प्रतिशत के रूप में व्यक्त करने के लिए प्रत्येक मद में हमें किसका भाग लगाना है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का लगाना है। जैसे इसको निकालते हैं cost of revenue from operation सोलह सत्रह का, तो चार लाख अट्ठाईस हज़ार बट्टा कुल कितनी है रेवेन्यू, छः लाख गुणा सौ। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का भाग लगेगा इसमें छः तीन जीरो से तीन जीरो गया, दो जीरो से दो जीरो गया, तो चार सौ अट्ठाईस में कितने का भाग लगाना है, छः का लगाना है। तो ये चार सौ अट्ठाईस भाग छः, तो छः सत्ते बयालीस, बच गया आठ, छः एकम छः, बच गया दो, दो में जाएगा नहीं, पॉइंट जीरो, छः तिया छः तिया अठारह, बच गया दो, फिर जीरो लग गया, छः तिया अठारह, तो इकहत्तर पॉइंट तैंतीस, तो ये आ गया इकहत्तर पॉइंट तैंतीस। इसी प्रकार से सभी मदों में हम क्या करते हैं, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का भाग लगाकर उनको प्रतिशत के रूप में व्यक्त कर लेते हैं। अब कि जो हमने common size profit and loss बनाया है तो इससे विश्लेषण कैसे करेंगे, विश्लेषण ऐसे करेंगे कि जैसे cost of revenue from operation है वो 2015-16 में कुल रेवेन्यू का इकहत्तर प्रतिशत थी, जबकि 2016-17 में कुल रेवेन्यू का इक्यानवे प्रतिशत cost of revenue from operation हो गए। तो इसका मतलब है कि सोलह सत्रह में हमारी जो लागतें हैं वो बढ़ी है। अदर एक्सपेंसेस की बात करते हैं तो पंद्रह सोलह में हमारे कुल रेवेन्यू का सात पॉइंट सत्रह प्रतिशत था, जो दो हज़ार सोलह सत्रह में घटकर कितना हो गया, दो पॉइंट पच्चीस प्रतिशत। इसका मतलब अदर एक्सपेंसेस कम हुए हैं, लेकिन cost of revenue from operation बढ़ी है। हम बात करते हैं टोटल एक्सपेंसेस का, तो 2015-16 में हमारे कुल रेवेन्यू का 78.5% टोटल एक्सपेंसेस था, जबकि 16-17 में क्या हो गया, तिरानवे पॉइंट दो पाँच हो गया। इसका मतलब टोटल एक्सपेंसेस है वो रेवेन्यू का बहुत ज़्यादा बढ़ा है 2016-17 में। लाभ की बात करते हैं तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है वो कुल रेवेन्यू का 23% प्रॉफिट था 15-16 में, जो घटकर 16-17 में कितना रह गया, मात्र 8.25। और नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करते हैं तो कुल रेवेन्यू का 15-16 में 16.22% था, जो घटकर 16-17 में कितना हो गया, 5.77% हो गया। इसका मतलब 15-16 की तुलना में 16-17 में लाभों में क्या हुई है, गिरावट हुई है। तो प्रत्येक मद का हम विश्लेषण करके हम निर्णय ले सकते हैं कि हमें क्या सुधार के कार्य करने चाहिए ताकि लागतों को कम किया जाए और लाभों में वृद्धि की जाए। तो आज की क्लास में हमने जो common size statement of profit and loss है उसको बनाकर देखा है कि किस प्रकार से हम statement of profit and loss बनाते हैं तथा प्रत्येक मद को कॉमन साइज के अंतर्गत रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से प्रतिशत के रूप में व्यक्त करते हैं और अपने लिए जो उपयोगी सूचनाएं किस प्रकार से उनका विश्लेषण करते हैं और निर्णय लेते हैं। तो हमने ये देखा कि जो मदें हैं प्रतिशत के रूप में कैसे निकली, प्रतिशत के रूप में ऐसे निकली कि हमने 2015-16 में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 6 लाख का भाग लगाया प्रत्येक मद में, और 2016-17 की प्रतिशत ज्ञात करने के लिए प्रत्येक मद में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 8 लाख का भाग लगाया और हमारे पास मदें हैं वो आ गई। जैसे ये हमारे पास कितने इक्यानवे, एक आपको करके दिखाता हूँ कि 7,28,000। देखिए 16-17 में cost of revenue from operation कितनी है, cost of revenue from operation 7,28,000 है, बटा कुल रेवेन्यू, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितनी 8 लाख गुणा 100, जीरो से तीन जीरो गए, दो जीरो से दो जीरो गए, तो 728 में कितने का भाग लगाना है, 8 का लगाना है, तो नौ अंठे बहत्तर और आठ एकम आठ कितना आ गया इक्यानवे, तो ये इक्यानवे प्रतिशत। इस प्रकार से प्रत्येक मद को रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का भाग लगाकर हमें किस में व्यक्त करना है, प्रतिशत में व्यक्त करना है। और कॉमन साइज को क्या कहते हैं, लंबवत विश्लेषण, स्थिर विश्लेषण, संगठक प्रतिशत विश्लेषण भी कहते हैं और इसको 100 विवरण भी, 100 विवरण भी कहते हैं। तो आज की क्लास में हमने statement of profit and loss common size समरूप लाभ हानि विवरण के बारे में पढ़ा है। तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही, बाकी हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। Thank you.